Hello, good afternoon dear students. जैसा कि हमने पीछे के टॉपिक्स में पढ़ा है, आज उसी में कड़ी में हम आगे पढ़ते हैं। और आज का हमारा जो टॉपिक है उसमें मुगलकालीन कृषि व्यवस्था के बारे में स्टडी किया जाएगा। जैसा कि मैंने आपको विभिन्न संदर्भों में बताया है कि मुगल काल की अर्थव्यवस्था का मूल आधार कृषि था और खराज या खिराज जिसको हम बोलते हैं, भू राजस्व को बोलते थे, और उसकी हमने अलग अलग पद्धतियाँ अलग अलग शासकों के समय देखी हैं। बाबर हुमायूं को ज़्यादा वक्त नहीं मिला। शेरशाह सूरी बीच में आए, उन्होंने पाँच साल के शासन में बेहतरीन व्यवस्थाओं को अंजाम दिया, लेकिन इसको बहुत अच्छा और वैज्ञानिक आधार अकबर के द्वारा दिया गया। अकबर ने इसमें विभिन्न पद्धतियों को समावेशित किया और अकबर ने इन पद्धतियों में जो है टोडरमल बंदोबस्त या रैयतवाड़ी व्यवस्था के रूप में जो है इसे अपनाया और किसानों के हित में एक बहुत बेहतरीन व्यवस्था जो है वो दी। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं मुगलकालीन कृषि व्यवस्था में, तो आईन अकबरी जो है उसमें कृषि फसलों का वर्णन किया गया है। मुगल काल में गेहूं, चावल, बाजरा, गन्ना, नील, अफीम, कपास, दाल, तंबाकू, मक्का, मिर्च आदि की खेती होती थी। एक खास बात याद रखेंगे, मुगल भारत में तंबाकू लाए और आलू और मिर्च लाए थे। तंबाकू जो है वो स्पेशली वर्जीनिया की थी, अमेरिका से होती हुई यहाँ पहुँची है, लेकिन यहाँ पुर्तगाली जो हैं वो मुगलों के समय लेकर आए थे। आलू और मिर्च है वो अठारह अठारहवीं सदी में आई थी। और ये आप <laughs> देखो, अठारहवीं सदी का मतलब 1701 से लेकर 1800 ईस्वी तक होता है, यानी औरंगजेब के काल के बाद में ये तंबाकू सॉरी जो आलू और मिर्च आया है, तब तक हम बिना आलू और मिर्च के खा रहे थे और आज हम आलू और मिर्च के लिए लड़ते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान रखें, हमारे पूर्वजों ने कभी आलू और मिर्च नहीं खाया बहुत लंबे समय पहले। इसमें नील की बात हम करते हैं तो नील की खेती है वो कॉमर्शियल थी। सरखेज गुजरात और बयाना भरतपुर में नील उगाई जाती थी। अफीम है वो मालवा में और चित्तौड़ की अफीम जो है काफ़ी फेमस रही है। कपास है वो सिंध, पंजाब, गुजरात में मुख्य तौर पे उत्पादित रहा। तो तंबाकू और मक्का भारत में जहांगीर के समय पुर्तगाली व्यापारी भारत लेकर आए थे और ये अमेरिका के उत्पाद है। मक्का दक्षिणी अमेरिका से लाया गया था और अठारहवीं सदी में आलू और मिर्च मुगलों के द्वारा लाई गई। ये बात हमारी हो गई है। अकबर ने कृषि के विस्तार हेतु तकाबी ऋण दिए। तकाबी का मतलब होता है जिसके ऊपर एक नियत दर में कर माफी की व्यवस्था भी थी अकाल हो जाने पर, और बहुत ही साधारण सी दरों पर ब्याज का जो है वो दिया गया।
शाहजहां ने Ravi नदी पर नहर फेज सिंचाई के लिए बनाई, फिरोज तुगलक द्वारा बनाई गई जो नहर थी उस, उसी का नवीनीकरण था ये। और इस समय जो कारीगर होते थे उनको एक ददनी नामक अग्रिम वेतन दिया जाता था। ददनी के भुगतान के बाद में व्यक्ति को रोक लिया जाता था कि आप हमारे लिए काम करोगे, दूसरों के लिए काम नहीं कर सकते। एक तरह से बॉन्डिंग पद्धति थी ये, बंद बंधक व्यवस्था हम जिसको बोल सकते हैं। मुगल काल में कृषकों के प्रकार दो प्रकार के थे, खुदकास्त, ऐसे किसान जो अपनी भूमि के मालिक खुद होते थे तथा वह अपनी भूमि को बेचने और गिरवी रखने का अधिकार रखता था, और ये अपनी भूमि अपनी पीढ़ियों को वंशानुगत रूप से स्थायी रूप से उनका जो है वो हक दे सकता था। दूसरे पाईकास्त किसान हैं, वे किसान जो अपर्याप्त भूमि के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर बटाई के लिए खेती में जाते थे, लेकिन ये अगर पर्याप्त ज़मीन ऑक्यूपाई कर लेते हैं, किसी से खरीद लेते हैं, इनके पास में ज़मीन का एक क्राइटेरिया बढ़ जाता है, तो मान के चलिए कि ये खुदकास्त बन सकते हैं, मतलब पाहीकास्त खुदकास्त बन सकता है। मुजारियान जो होते थे उनके पास भी गांव में ज़मीन ज़्यादा नहीं होती थी, लेकिन ये कभी भी जो है खुदकास्त नहीं बन सकते थे। ये इसमें खास बात है। ये बटाईदार के रूप में खेती करते थे, लेकिन उनकी भूमि इतनी अल्प होती थी कि वह खुदकास्त नहीं बन सकता था। तो मुगलकालीन_कृषि_व्यवस्था में हमारे लिए जो है टॉपिक बहुत लंबा चौड़ा नहीं है कि मुगल काल में कृषि जो है उत्तर भारत में और दक्षिण भारत दोनों में मिलाकर जो व्यवस्थाएं लागू की थी अकबर ने और जहांगीर ने और शाहजहां ने उसे आगे बढ़ाया। औरंगजेब के समय उसमें ज़रूर रेवेन्यू की दर शाहजहां के समय बढ़ गई थी, काफ़ी ज़्यादा हो गई, पचास परसेंट से ज़्यादा हो गई, सेवेंटी परसेंट तक हो गई थी। तो कृषि संकट भी आ गया था, लोगों ने खेती करना भी छोड़ दिया था। तो इस तरीके की कुछ चीज़ें हैं वो देखने को मिली थी, लेकिन वैसे देखा जाए तो अंग्रेज़ों के मुकाबले ये कृषि व्यवस्था बहुत बेहतरीन थी। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही काफ़ी।